आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं वेदांता स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि 28 अक्टूबर को इसके क्वार्टरली रिजल्ट आने हैं और क्वार्टरली रिजल्ट से पहले इस स्टॉक के अगर डिलीवरी को देखें तो आप पाएंगे कि मुहूर्त ट्रेडिंग में इस स्टॉक में लगभग डबल के डिलीवरी होते हुए दिखे हैं और इस समय डिलीवरी परसेंटेज में काफ़ी इंक्रीज होते हुए दिखा। इसके साथ ही कुछ समय पहले का जो न्यूज है, Vedanta share holder approve shifting of cash reserve, जहां 33 टू 35 के डिविडेंड आने की बात की गई थी, उसमें हमने देखा कि शेयर होल्डर का अप्रूवल मिलते हुए दिखा है। इसके साथ ही टेक्निकली देखें तो इस समय स्टॉक 200 डीएमए और 50 डीएमए के बीच में कंसोलिडेट हो रहा है और जब तक 20 और 50 डीएमए के बीच में 200 और 50 डीएमए के बीच में स्टॉक कंसोलिडेट हो तो उसको साइडवेज माना जाता है। और इस समय देखें तो quarterly result below the expectation हो सकता है। जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं वो इस समय इग्नोर करेंगे और जो इन्वेस्टर हैं वो बिल्कुल इस समय पैनिक सेलिंग नहीं करें अगर ऑलरेडी इन्वेस्टेड है फॉर लॉन्ग टर्म। और अगेन देखें 242, 260 का प्राइस एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकता है।